हेलो दोस्तों, आज मैं कुछ इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स का, का डिस्कशन करूंगा फोटो केमिस्ट्री के। तो कुछ मैंने टॉपिक्स यहाँ पर लिस्ट करे हुए हैं, आप देख सकते हैं। इनको आज मैं डिटेल में डिस्कस करूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम स्टार्ट करें उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, मेरे एक दोस्त हैं अमित वर्मा, बहुत अच्छी केमिस्ट्री पढ़ाते हैं, केमिस्ट्री में पीएचडी हैं। आप जाइए उनके चैनल पे, उनके चैनल का नाम है कार्बो केमिस्ट्री। वीडियोज़ को वॉच करिए और उनके चैनल को सब्सक्राइब करिए, आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। तो आज इस टॉपिक फोटो केमिस्ट्री में मैं ये सारे टॉपिक्स डिस्कस करूंगा। मैंने लिस्ट कर दिए हैं यहाँ पर ये सारे के सारे टॉपिक्स। ओके, तो चलिए अब एक एक करके हम इसको डिस्कस कर लेते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं फोटो केमिस्ट्री के। ओके, तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे Beer Lambert law. Beer Lambert law क्या कहता है? Beer-Lambert law ये कहता है, जब भी हम किसी मटेरियल पर हम क्या करते हैं, रेडिएशन को डालते हैं या लाइट को डालते हैं, तो वो मटेरियल उस लाइट को एब्जॉर्ब करता है। Different material different different amount of light को एब्जॉर्ब करते हैं depending upon the concentration of material. जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, हमने इस क्यूबेट में एक सॉल्यूशन है, इसमें लाइट डाली गई। आप यहाँ पर देखिए लाइट की इंटेंसिटी हायर है और जब बाहर निकली वो लाइट, उसकी इंटेंसिटी क्या हो गई, कम हो गई। इसका मतलब क्या हुआ, कुछ लाइट क्या हो गई, एब्जॉर्ब हो गई। किसने एब्जॉर्ब कर लिया, मटेरियल ने। मतलब ये जब भी हम लाइट को डालते हैं किसी मटेरियल पर तो लाइट को एब्जॉर्ब कर लेता है मटेरियल। ठीक है, कितनी लाइट एब्जॉर्ब करेगा वो डिपेंड करेगा मटेरियल के कॉन्सेंट्रेशन पर। आप इस इक्वेशन से देख सकते हैं जो एब्जॉर्बेंस है वो क्या है, किस पर डिपेंड कर रहा है, कॉन्सेंट्रेशन सी और उसकी पाथ लेंथ पर। ये पाथ लेंथ कितनी है। ओके, तो जितना ज़्यादा कॉन्सेंट्रेशन होगा उतना ज़्यादा उस लाइट को वो एब्जॉर्ब कर लेगा। यही है Beer-Lambert law. और यहाँ पर ये क्या है, this is called absorptivity और एब्जॉर्प्शन कोएफिशिएंट। ओके, ये आई जीरो क्या है, इंटेंसिटी ऑफ इंसिडेंट लाइट, और आई क्या है, इंटेंसिटी ऑफ इमिटेड लाइट या ट्रांसमिटेड लाइट। ओके, ठीक है, तो आप यहाँ पर आप देखें एक डिमॉन्स्ट्रेशन किया गया है Beer-Lambert law का। ये आप देख रहे हैं एक लेजर लाइट डाली जा रही है सॉल्यूशन पर, इस सॉल्यूशन का कॉन्सेंट्रेशन हायर है, तो आप देख रहे हैं ये सिर्फ यहाँ तक ही क्या हुई है, लाइट पास करवाई, यहाँ तक होकर उसके बाद पूरी लाइट क्या हो गई, एब्जॉर्ब हो गई।
बट जब इस सॉल्यूशन में हम डालते हैं, आप देखिए इसका कंसंट्रेशन क्या है, लो है। इस वजह से आप देखिए लाइट ज़्यादा दूर तक जा रही, ज़्यादा दूर तक उसको पेनिट्रेट कर पा रही, मतलब वो ये लाइट यहीं पर एब्जॉर्ब नहीं हो रही बल्कि ये आगे तक जा रही। इसका मतलब ये है इस सॉल्यूशन का कंसंट्रेशन क्या है, कम है। ठीक है, तो ये डिमॉन्स्ट्रेशन है Beer-Lambert law का। आप एक्सपेरिमेंटली भी देख सकते हैं इसका एब्जॉर्प्शन, ये absorption spectra ले सकते हैं। आप देखिए डिफरेंट कंसंट्रेशन एक ही केमिकल, एक ही फ्लोरोफोर या फिर डाई का सॉल्यूशन बना करके आप उसका absorption spectra रिकॉर्ड कर सकते हैं। आप देखिए जब आप, आपने 38 माइक्रो मोलर सॉल्यूशन लिया तो उसका एब्जॉर्प्शन इतना था, जब 61 माइक्रोमोलर लिया तो उसका एब्जॉर्प्शन इतना है, जब 152 माइक्रोमोलर लिया तो एब्जॉर्प्शन 1.5 हो गया। मतलब जैसे जैसे कंसंट्रेशन हम बढ़ाते हैं मटेरियल का या सॉल्यूशन का, वैसे वैसे उसका एब्जॉर्बेंस क्या होता है, बढ़ता जाता है। ओके, तो ये है Beer-Lambert law. ओके, ये लाइट के एब्जॉर्बेंस से जुड़ा हुआ है। लाइट कितनी ज़्यादा एब्जॉर्ब होगी ये बताएगा और कितनी लाइट ट्रांसमिट होगी ये आपको बताएगा। ओके, तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट लॉ है। ओके, तो चलिए ये रहा Beer-Lambert law. अब हम डिस्कस करते हैं बहुत ही डिटेल में इसको। इसको क्या कहते हैं, Jablonski diagram. Jablonski diagram में हम ज़्यादातर फिनोमिना जो हमने यहाँ लिस्ट करे हैं यहाँ पर इसको, ये फिनोमिना हम डिस्कस करेंगे इस Jablonski diagram में। ओके, तो चलिए इस स्टार्ट करते हैं एब्जॉर्बेंस से। तो जब भी किसी मटेरियल पर हम लाइट डालते हैं तो उस मटेरियल में जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो लाइट को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। तो जब लाइट उस पर नहीं डाली जाती तो वो ग्राउंड स्टेट में होते हैं इलेक्ट्रॉन, यहाँ पर S zero singlet ground state. जैसे ही उस पर लाइट पड़ती है वो इलेक्ट्रॉन्स उस लाइट को एब्जॉर्ब करते हैं, रेडिएशन को एब्जॉर्ब करते हैं और वो एक्साइटेड स्टेट में पहुँच जाते हैं। ओके, फर्स्ट सिंगलेट स्टेट या सेकेंड सिंगलेट एक्साइटेड स्टेट में वो पहुँच जाते हैं। ओके, ये फिनोमिना होने में, इस एब्जॉर्बेंस को होने में कितना टाइम लगता है, लगभग ten to power minus fifteen second, मतलब लगभग एक फेमटो सेकेंड लगता है इस इलेक्ट्रॉन को रेडिएशन एब्जॉर्ब करके और उसको एक्साइटेड स्टेट में पहुँचने में। तो ये बहुत ही कम समय है, मतलब बहुत ही क्विक रिएक्शन होती है, I mean quick phenomena ये होता है। ओके, तो जैसे ही इलेक्ट्रॉन यहाँ पहुँचता है, मान लो वो इलेक्ट्रॉन पहुँच गया सेकेंड एक्साइटेड स्टेट में यहाँ पर, ओके, फिर सेकेंड एक्साइटेड स्टेट से वो फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में क्या करता है, डीके होता है, आता है, ओके। तो वो नॉन रेडिएटिव डीके से नीचे यहाँ पर आता है, इसको कहते हैं internal conversion. Second singlet excited state से फर्स्ट सिंगलेट एक्साइटेड स्टेट में आने की प्रोसेस को क्या कहते हैं, इंटरनल कन्वर्जन। ये एक नॉन रेडिएटिव प्रोसेस है। उसके बाद आप ये भी यहाँ पर देख रहे हैं कि जो एक्साइटेड स्टेट्स या ग्राउंड स्टेट्स हैं उनमें और बहुत फर्दर स्टेट्स में बटा हुआ है। तो जैसे ये एक दो तीन चार, ये सब क्या है, ये हैं वाइब्रेशनल एनर्जी स्टेट्स, इनको वाइब्रेशनल स्टेट्स कहते हैं। तो इलेक्ट्रॉन इन वाइब्रेशनल स्टेट्स में भी मूवमेंट करता है। तो जैसे इलेक्ट्रॉन अभी यहाँ पर इस वाइब्रेशनल स्टेट में है, वो नीचे, सबसे नीचे वाली में, सबसे स्टेबल, सबसे कम एनर्जी वाली वाइब्रेशनल स्टेट में आने की कोशिश करेगा। तो ये क्या करेगा, एनर्जी को डीके करेगा। नॉन रेडिएटिव डीके से वो क्या आएगा, यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है, यहाँ पर, ओके। तो इस प्रोसेस को क्या कह लेंगे, तो ये प्रोसेस क्या है, ये जो एस टू से एस वन में आने की प्रोसेस क्या है, इंटरनल कन्वर्जन, ओके। तो चलिए, तो ये इलेक्ट्रॉन जब एस टू से एस वन में आ जाता है, उसके बाद उसके पास दो रास्ते होते हैं, या तो एस वन से एस जीरो में आ जाए या फिर एस वन से टी वन में आ जाए, मतलब फर्स्ट ट्रिपलेट एक्साइटेड स्टेट में आ जाए और उसके बाद फिर ये एस जीरो में आए। तो इन दोनों रास्तों से आने की पॉसिबिलिटी होती है। तो पहले देखते हैं जब इलेक्ट्रॉन डायरेक्टली एस वन से एस जीरो में आ जाता है, ओके, तो ये दो पाथवे से आ सकता है। एक तो डीके कैसा, रेडिएटिव डीके, मतलब लाइट को इमिट करके आ सकता है, दूसरा है नॉन रेडिएटिव डीके, ओके। तो जब ये रेडिएटिव डीके करके आता है एस वन से एस जीरो में, तो उसे कहते हैं fluorescence, ओके। और इस प्रोसेस को पूरा होने में कितना टाइम लगता है, ten to power minus nine to ten to power minus seven seconds. मतलब ये प्रोसेस किस में होती है, माइक्रो सेकेंड्स में हो जाती है, ओके। यहाँ पर आप रेंज दे, देख सकते हैं जो प्रोसेस की रेंज है, इस रेंज में ही ये fluorescence का फिनोमिना होता है। और ये एक रेडिएटिव प्रोसेस है, मतलब ये लाइट को इमिट करके आती है, मतलब इसमें कलर चेंज होता है या फिर आपको दिखेगा कलर के फॉर्म में ये प्रोसेस दिखेगी, ओके।
अच्छा, दूसरा रास्ता ये है, एस वन से टी वन में आ सकता है इलेक्ट्रॉन, मतलब फर्स्ट एक्साइटेड सिंगलेट स्टेट से फर्स्ट एक्साइटेड ट्रिपलेट स्टेट में। तो इस प्रोसेस को कहते हैं इंटर सिस्टम क्रॉसिंग। ओके, उसके बाद इलेक्ट्रॉन यहाँ से टी वन से एस जीरो में आता है बाय रेडिएटिव डीके, जिसको कहते हैं phosphorescence. Phosphorescence कितना, ten to power minus three से ten to power zero second, मतलब वन मिली सेकेंड से लेकर के वन सेकेंड ये रेंज होती है। टेन टू पावर जीरो मतलब वन सेकेंड, तो ये रेंज होती है किसकी, phosphorescence की। आप एक चीज़ देखिए, phosphorescence और fluorescence में आप कंपेयर करिए, phosphorescence काफ़ी ज़्यादा टाइम लेता है, मतलब ये इसकी lifetime काफ़ी हाई है, जबकि इसकी lifetime क्या है, काफ़ी कम है। इसीलिए phosphorescence उन मटेरियल में शो होता है जो काफ़ी देर तक लुमिनेसेंस को शो करते हैं। ओके, तो और फॉस्फोरेसेंट मटेरियल उन डिवाइसेस में यूज होता है जहाँ पर हमें कंटिन्यूअस लुमिनेसेंस की ज़रूरत होती है। ऐसा क्यों होता है मैं आपको बताता हूँ। Fluorescence और phosphorescence की जो lifetime है उसमें इतना चेंज, मतलब इतना डिफरेंस क्यों है, ये phosphorescence इतना ज़्यादा टाइम क्यों लेता है? देखिए, ये टी वन है, ट्रिपलेट स्टेट है, और ये है सिंगलेट स्टेट एस जीरो। तो आपको पता है इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशंस हमेशा अलाउड तब होते हैं जब वो सिंगलेट से सिंगलेट में हो या ट्रिपलेट से ट्रिपलेट में हो। ठीक है, ट्रिपलेट टू सिंगलेट अलाउड नहीं होते, स्पिन अलाउड नहीं होते हैं। तो क्या करता है इलेक्ट्रॉन टी वन से एस वन में आने के लिए रास्ते में अपना जो स्पिन है, स्टेट है, वो फ्लिप करता है, तो उसको स्पिन फ्लिप करने में टाइम लगता है। इस वजह से ये phosphorescence का lifetime क्या होता है, ज़्यादा होता है। और ये क्या है, एस वन से एस जीरो, ये स्पिन अलाउड ट्रांजिशन है, तो इसमें टाइम नहीं लगता है। ठीक है, तो ये हो गया phosphorescence और fluorescence क्या होता है। ओके, और मैंने आपको ये भी बताया इंटर सिस्टम क्रॉसिंग क्या होती है। ये जितने फिनोमेना मैंने यहाँ पर लिखे हुए हैं, ठीक है, इन सबका lifetime मैंने यहाँ पर क्या किया है, एक टेबल में लिस्ट कर दिया है। आप देखिए यहाँ पर एब्जॉर्बेंस या एक्साइटेशन आप कहें, इसके इतने सेकेंड में होता है, fluorescence इस सेकेंड में हो, इतनी टाइम रेंज में होता है, इंटरनल कन्वर्जन इतने में होता है, नॉन रेडिएटिव रिलैक्सेशन या क्वेंचिंग का ये टाइम स्केल है। ओके, तो ये सारे टाइम स्केल बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, आप इनको अच्छे से देख लीजिए। ठीक है।
तो उसमें मैंने अभी लिस्ट में देखा था एक कशा रूल था, कशा रूल। कशा रूल क्या कहता है, ज़्यादातर जो ट्रांजिशन होते हैं emission spectra में वो क्या होते हैं, ये जो सबसे नीचे वाली वाइब्रेशनल स्टेट से स्टेट है उससे ग्राउंड स्टेट में होते हैं। किसकी, इसकी एक्साइट, ये इस सिंगलेट ग्राउंड स्टेट में, ठीक है। वैसे तो यहाँ से भी होना चाहिए, इस जो ऊपर वाली वाइब्रेशन लेवल है वहाँ से सीधे यहाँ जाना चाहिए, जबकि ऐसा नहीं होता है। ऐसा क्यों? क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन हमेशा स्टेबल स्टेट में आने के लिए लोअर वाइब्रेशनल स्टेट में आकर आ जाते हैं सारे के सारे, ऑलमोस्ट सभी, और फिर वहाँ से क्या होता है, क्या होता है, सब इमिट करते हैं in the form of fluorescence. Okay, ये कशा रूल कहता है। इसका मतलब ये हुआ कि जो एब्जॉर्बेंस होता है और जो emission होता है, एब्जॉर्बेंस या कहें fluorescence, इन दोनों की जो, आ, जो वेवलेंथ होती है या कहें एनर्जी होती है, वो दोनों इंडिपेंडेंट होते हैं, एक दूसरे पे डिपेंड नहीं करते हैं। ओके, चलिए अब कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट फिनोमेना हम देखते हैं। Frank-Condon Principle का नाम आपने सुना होगा, मैं यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करता हूँ। Frank-Condon Principle ये कहता है कि जब भी, तो क्या कहता है Frank-Condon Principle, ये ये कहता है कि जो इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशंस हैं वो तभी होंगे जब दो इलेक्ट्रॉनिक लेवल्स के जो वाइब्रेशनल लेवल्स हैं उनके वेव फंक्शंस बहुत ज़्यादा ओवरलैप करेंगे, मतलब उनमें मैक्सिमम ओवरलैप होगा। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो सिक, जो ये, ये पहला ई वन है जो इलेक्ट्रॉनिक लेवल है उसका सेकेंड वाइब्रेशनल लेवल और इसका ई जीरो का जो वी जीरो जो मतलब पहला जो ग्राउंड लेवल है, ग्राउंड वाइब्रेशनल लेवल है, उन दोनों के बीच आप देखिए वेव फंक्शन क्या है, ओवरलैप कर रहा, बिल्कुल उनकी सीध में आ रहा, इसलिए बिल्कुल वर्टिकली स्टेट उनकी, उनके उसके सामने आ रहा, मतलब इसमें हाईएस्ट ओवरलैप होगा इन दोनों वाइब्रेशन लेवल में। मतलब इसका ये हुआ कि न्यू जीरो से लेकर के न्यू जीरो किसका, ई जीरो का, और न्यू टू किसका, ई वन का, इन दोनों के बीच जो प्रोबेबिलिटी ऑफ ट्रांजिशन है वो हाईएस्ट है। मतलब जीरो टू जीरो ये वाला ट्रांजिशन की प्रोबेबिलिटी सबसे ज़्यादा है, उसके बाद बाकी की प्रोबेबिलिटी होगी depending upon the I mean the amount of overlap of wave functions between two vibrational levels. Okay, इसको दूसरे टर्म में ये कहते हैं कि जो इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशंस होते हैं ये बिना मॉलिक्यूल के न्यूक्लियस की स्थिति चेंज हुए बगैर होते हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि न्यूक्लियस का वेट बहुत हाई होता है, बहुत हैवी होते हैं, बट इलेक्ट्रॉन्स बहुत ही लाइट होते हैं। इसलिए से इसलिए इन ट्रांजिशंस में क्या होता है, न्यूक्लियस की स्थिति चेंज नहीं होती है। आप इन इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशंस को वर्टिकल ट्रांजिशंस भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि आप देखिए वर्टिकली यहाँ पर बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में ये सीधे हैपन हो रहे हैं, ठीक है। This is what I guess, okay. तो ये स्ट्रेट हैपन मतलब स्ट्रेट लाइन में जो वाइब्रेशनल लेवल है वो ओवरलैप करते हैं, जो वर्टिकली स्ट्रेट लाइन में होते हैं, इस वजह से इन्हें वर्टिकल ट्रांजिशंस भी कहते हैं, ओके। चलिए, तो हमने बताया Frank-Condon Principle क्या होता है बेसिकली, जो मैं मैंने जैसा कुछ समझा। अब मैं आपको बताता हूँ ये जो क्या होता है। मैंने अभी यहाँ पर आपको बताया था जो emission spectra और absorption spectra वो एक दूसरे से इमेज क्यों बना, mirror image क्यों बनाते हैं। अगर यहाँ पर हम यहाँ पर एक मिरर रख दें, यहाँ पर एक मिरर रख दें तो आप देखेंगे इधर का पार्ट और इधर का पार्ट एक दूसरे की एक mirror image बना रहे हैं। ऐसा क्यों? तो ये fluorescence spectra है मतलब emission spectra, और ये है एब्जॉर्बेंस, absorption spectra. तो आप देखिए जो ये जीरो टू टू absorption, जब एनर्जी एब्जॉर्ब इधर से इधर ट्रांजिशन में, जो ये जब इसने क्या किया एनर्जी एब्जॉर्ब किया, तो ये ट्रांजिशन सबसे हाईएस्ट प्रोबेबिलिटी का था क्योंकि इनके बीच ओवरलैप सबसे ज़्यादा हो रहा था, ओके। जब ये वापस इलेक्ट्रॉन आएगा, कहाँ पर आएगा, अपनी ग्राउंड स्टेट में, तो सेम प्रोबेबिलिटी होगी किसकी, ओवरलैप की, इसलिए सेम ट्रांजिशन ऑपोजिट डायरेक्शन में भी उतनी ही, उतना ही प्रोबेबल होगा, मतलब उतनी ही संभावना होगी उसके होने की। इस वजह से आप देखेंगे जो fluorescence spectra और absorption spectra दोनों का एक दूसरे का mirror image बनाते हैं, ठीक है। मान लो फॉर एग्जांपल 50 ट्रांजिशन जीरो, जीरो टू टू हुए एब्जॉर्ब, एब्जॉर्बेंस के दौरान, और मान लो 5 ट्रांजिशन एब्जॉर्बेंस के तरह दौरान क्या 0 से 1 हुए, तो उतने ही ट्रांजिशन emission के दौरान होंगे किसमें, 0 से 2 और 0 से 1, ठीक है। इसी वजह से ज़्यादातर केसेस में ये क्या बनाते हैं, mirror image बनाते हैं, ओके। तो ये है mirror image क्यों बनाते हैं। अब हम देखते हैं fluorescence life time. Fluorescence life time क्या होती है? Fluorescence life time is the time, ये वो टाइम है कोई फ्लोरोफोर एक्साइटेड स्टेट में बिताता है, या फिर ऐसे कहें जो इलेक्ट्रॉन है वो जो समय एक्साइटेड स्टेट में बता बिताता है उसे कहते हैं fluorescence life time. या फिर ऐसे कहें कोई भी फ्लूरोफोर या कोई भी डाई जब तक एक्साइटेड स्टेट में रहती है उसे fluorescence life time कहते हैं। ओके, ये, ये उतना क्लासिकल नहीं होगा। स-, अच्छा डेफिनेशन ये है कि the amount of time spent by electron in the excited state is called fluorescence lifetime. Okay, चलिए तो उसके और आता है fluorescence quantum yield. Fluorescence quantum yield क्या होता है? देखिए क्या है, जब कोई रेडिएशन किसी मटेरियल पे गिरता है तो वो क्या करता है, उसके फोटॉन्स को एब्जॉर्ब कर लेता है और मटेरियल में इलेक्ट्रॉन्स क्या कर एक्साइटेड स्टेट में पहुँच जाते हैं, बट उसके बाद उन्हीं इलेक्ट्रॉन्स को या फोटॉन्स को इमिट करता है। ठीक है, तो जो रेशियो होता है किसका, photon emitted upon photons absorb, उसके रेशियो को कहते हैं fluorescence quantum yield. ओके, ये quantum yield हमेशा एक से कम होती है, इसका मतलब ये हुआ हंड्रेड परसेंट कभी भी fluorescence quantum yield नहीं होती, ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट, ninety nine point nine percent हो सकती है। ठीक है, या एक से कम ही रहेगी फ्लो quantum yield. ओके, तो भैया ये है formula fluorescence quantum yield calculate करने का, और ये फार्मूला है fluorescence life time calculate करने का। ठीक है, ये यहाँ पर टो क्या है, fluorescence life time है, के आर क्या है जो है उसका decay constant of radiative process, और के एन आर क्या है, decay constant of non radiative process है। ठीक है, उनका इन्वर्स हम ले लेते हैं, उससे क्या हो जाता है, fluorescence life time आपको मिल जाता है। इसी तरह quantum yield आप कैलकुलेट कर लेते हैं। ठीक है, तो ये है हम कैसे कैलकुलेट करते हैं fluorescence life time और quantum yield. तो मेरे ख्याल से मैंने सारे टॉपिक्स कवर कर लिए हैं, तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको और भी कुछ टॉपिक्स चाहते हैं मैं वीडियो बनाऊं तो कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए, और अभी तक अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you so much for watching.